Hello friends, welcome to my channel. Friends, वैसे तो हर औरत का सपना होता है माँ बनना, फिर चाहे लड़का हो या लड़की, मगर ज़्यादातर लोगों के मन में बेटा या बेटी को लेकर कई तरह के सवाल चलते रहते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ घरेलू तरीके बताऊंगी जिससे आप पता लगा सकती हैं कि आपको क्या होगा। जितने भी symptoms बताऊंगी बुज़ुर्गों द्वारा बताए गए हैं, आपके घर में भी बुज़ुर्ग महिलाएं आपको देखकर बताती होंगी कि आपको क्या होगा। वैसे ही मैंने भी कहीं सुना है तभी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो इसे आप सिर्फ अंदाज़ा लगा सकती हैं, पूरी तरह से श्योर नहीं हो सकती हैं। चलिए जानते हैं पहले सिम्टम के बारे में। गर्भ में लड़का है या लड़की, इस बात को जांचने का सबसे अच्छा तरीका है पेट का आकार। अगर गर्भवती महिला के पेट का निचला हिस्सा फूला हुआ और उभरा हुआ है तो ये लड़का होने का संकेत देता है। वहीं अगर किसी महिला के हाथ सुंदर दिखने लगे और हथेली मुलायम हो जाए तो लड़की होने का संकेत माना जाता है, क्योंकि माना जाता है कि लड़कियां सौम्यता को बढ़ावा देती हैं, जिसके प्रभाव से गर्भवती महिलाओं की सुंदरता बढ़ जाती है। वहीं किसी महिला के गर्भ में लड़का पल रहा होता है तो महिला के पैर ठंडे रहते हैं और बालों में भी तेज़ी से बढ़ोतरी होते हैं और इस दौरान महिला का मूड भी हमेशा बदलता रहता है। जो महिलाएं गर्भावस्था के दौरान बाईं करवट लेकर सोना पसंद करती हैं तो माना जाता है कि उनके गर्भ में लड़का पल रहा होता है। इस दौरान सिर में भी दर्द की समस्या बनी रहती है जब आपके गर्भ में लड़का पल रहा होता है। अगर किसी महिला को खूब पानी पीने के बावजूद भी पीले रंग की पेशाब होती है तो इसे लड़का होने का संकेत माना जाता है, क्योंकि माना जाता है कि लड़की होने पर यूरिन का रंग सफ़ेद या हल्का गुलाबी रहता है। जिन महिलाओं को गर्भावस्था में पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द होता है तो इसे लड़की होने का संकेत माना जाता है। कहा जाता है कि लड़कियां लीवर के पास वाली जगह पर लात मारती हैं, जबकि पेट के निचले हिस्से में दर्द रहना लड़का होने के संकेत माने जाते हैं। यदि किसी गर्भवती महिला की पिछली टांगों में या फिर कूल्हे में बहुत ज़्यादा चर्बी बढ़ गए हैं तो इससे अंदाज़ा लगाया जाता है कि गर्भ में लड़की है। वहीं यदि गर्भावस्था के तीसरे तिमाही तक यानी कि सातवें महीने में भी गर्भवती महिला का पेट कम नज़र आता है, छोटा नज़र आता है, तो इसे गर्भ में लड़का होने के संकेत माने जाते हैं। गर्भावस्था के दौरान टांगों में दर्द होना, खासकर दाहिने पैर में दर्द होना, गर्भ में लड़का होने के संकेत माने जाते हैं। जिन महिलाओं की pregnancy में मुहासे निकल आते हैं, इसे गर्भ में लड़का होने का संकेत माना जाता है। वहीं इस दौरान महिला के स्वभाव में भी काफ़ी बदलाव नज़र आते हैं, महिला में चिड़चिड़ापन भी बढ़ जाता है। तो ये थे कुछ संकेत जो आपकी मदद कर सकते हैं ये जानने में कि आपको क्या होगा, लड़का या फिर लड़की। लेकिन इनका कोई भी वैज्ञानिक आधार नहीं है, बस इसे मनोरंजन के तौर पर ही देखें। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।